सीवी रामन ग्लोबल उनिवर्सिटी उननीस सौ संतानवे में संजीब कुमार रौध द्वारा यह सीवी रामन ग्लोबल उनिवर्सिटी में स्थापित किया गया था और बाद में 2020 में यह UGC द्वारा एक विश्व विद्ध्यालय के रूप में मानिता प्राप्त करके उसका नाम सीवी रामन ग्लोबल उनिवर्सिटी में बदल दिया गया जो ग्यान के विस्तार और तकनीक के प्रसार की समर्पन और सहयोग की तीन मशालों को बनाए रखता ह अवसर की समानता और इसके सभी हिद्धारियों, छात्रों, शिक्षा विद्ध्यार्थियों, समाज और उद्ध्योग के लिए एक मन, सोच और अभ्यास में उत्कृष्ट था ओडिशा का एक समर्द्ध बढ़ रहे शिक्षा, हबके उच्च शिक्षा की बढ़ती आवश्यक्ताओं को पूरा करने के लिए 1997 में स्थापित हुआ यह सीवी रमन ग्लोबल यूनिवर्सिटी ने तेजी से उच्च शिक्षा की आवश्यक्ताओं को पूरा करने के लिए 1997 भुवनेश्वर में स्थापित किया गया था इस नाम को सीवी रमन, प्रमुक शिक्षाविद और सामाजिक सुधारक को श्रद्धानजली के रूप में बढ़ाया गया है यह विश्व विद्यालय अपने मिशन को बढ़ावा देने का प्रयास करता है संरक्षन, स्रिष्टी, प्रगती और प्रसार की उत्कृष्टता है दुनिया भर से लाए गए छात्र इसकी शक्ति और प्रेरणा है यह विश्व विद्यालय अग्रेड से सम्मानित है और राष्ट्रिय इंस्टिटूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क NIRF द्वारा 2021 में मंत्रालय of HRD द्वारा इंजीनियरिंग कॉलेजों के बीच पांच सोविं स्थान पर रैंक किया गया था विश्व विद्यालय चार वर्षिय सनातक, B-Tech डिग्री कार्यकरम और दो वर्षिय पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री M-Tech कार्यकरम प्रधान करता है और इसके तहट ओडीशा राज्य प्रध्योगी की शिक्षा और व्यावसाईक प्रशिक्षन के तहट विभिन्न विशयों में तीन वर्षिय डिप्लोमा डिग्री प्रोग्राम भी है जिसमें सभी विश्व विद्यालयों में सबसे अधिक CGPA रेटिंग है ओडीशा भारत में इस दिष्टिकोन की मजबूती का सिध्धान्त है कि यह विश्व विद्यालय इंटरनेट में उपलब्ध डेटा के अनुसार ओडीशा के पारंपरिक विश्व विद्यालयों में दूसरा सर्वोत्तम रैंक करता है रिच एकेडेमिक मौजिक छात्रों को पारंपरिक और नए कोर्सेज का एक बहुरूपी मिश्रण प्रदान करता है प्रत्येक कोर्स को ऐसे सनरचित किया गया है विश्व विद्यालय की गुणवत्ता को बनाए रखने के लिए अनेक और बहुत बनाए गए है अन्य संस्थानों के साथ परियोजना प्रतियोगिताएं आयोजित करने के लिए यह विश्व विद्यालय हार्दिक प्रयासरत है पुस्तकालय को मुख्यधारा के मंच पर विचार का देवालय मिला है जिसमें तीन लाख से अधिक पुस्तकों, मसौधों और ई-बुक्स का एक अध्वितिय संग्रह है पुस्तकों की डिजिटलाइजेशन एक सतत प्रक्रिया है और छात्रों को ऑनलाइन सर्वश्रेष्ट पुस्तकों, प्रकाशनों और अनुसंधान पत्रों का उप्योग करने की सुविधा है कैंपस पर अंतरराष्ट्रिय चात्र केंद्र एक सच्चा विभिन्नता, युवाशक्ती और वैश्वी करण का एक सजीव कुंजीलाट है जिसमें मध्यपूर्व, दक्षिनपूर्व, एशिया और अफ्रीका, यूएसे और यूरोप सहित 18 प्लस विभिन्न देशों के चात्र है विश्व विध्यालय न केवल विदेशी चात्रों को प्रवेश में मदद करता है बलकि चात्रों के बीच सांस्कृतिक समझ और स्विकृति को बढ़ावा देने की दिशा में भी काम करता है उसी तरहे चात्र सुविधाकेंद्र एक स्थानिय समाधान है जो विश्व विध्यालय के साथ सभी चात्र इंटरेक्शन की आवश्यक्ताओं को एक ही चट के नीचे पूरा करके उनकी सभी आवश्यक्ताओं को पूरा करने में मदद करता है एक खुश मिजाज और समर्थन करने वाला वातावरन छात्रों और शिक्षकों को अपने सपनों की पुरस्कती करने के लिए प्रोटसाहित करता है विश्व विद्याले ने विज्ञान के क्षेत्र में विशेशज्य शिक्षकों को प्रमुख प्रोफेसर के रूप में नियुक्त करने का एक अद्वितिय अभ्यास अपनाया है जिससे उत्पन्न अनवेशकों के बीच वैज्ञानिक उत्साह और अनुशासन को बढ़ावा म विश्व विद्यालाय कैंपस पर जीवन की गुणवत्ता धनी विविध और रोचक है यह एक ऐसा अस्तित्व है जो प्रत्येक छात्र को उनके व्यक्तित्व के विभिन पहलूँ को विकसित करने में मदद करने के लिए डिजाइन किया गया है चाहे वह शिक्षा, खेल य पूराने पेड और वास्तुकला न केवल इतिहास के प्रति एक आकरशक संकेत है बल्कि पढ़ाई और विकास के लिए सही स्थान भी है चात्र और शिक्षक समान रूप से कैंपस पर नवीन सुविधाओं का लाब उठा सकते हैं कैंपस पर निवासी सुविधाएं बड़ और अध्यतित दोनों हैं एक स्वस्थ मन एक स्वस्थ शरीर के साथ शुरू होता है और खेल और सांस्कृतिक प्रियाओं के लिए पर्याप्त क्षेत्र है एडिटोरियम छात्रों के बीच अभिनय निर्देशन और उत्पादन के प्रति प्रेम को बढ़ावा देते हैं उ जो छात्रों के बीच जांच और नवाचार की भावना को पोशित करता है जिसमें खुले समाप्त प्रयोग को समर्पित किया गया है आईए अपने सपनों को यसीवी रमन इवर्सिटी के साथ साकार करें एक कदम सर्वोत्तम शिक्षा की ओर अधिक जानकारी के लिए दिये गए नंबर पर संपर्क करें और चैनल को सब्सक्राइब करें